लालू यादव ने कितना विकास किया है, तेजस्वी यादव, नीतीश कुमार ने कितना विकास किया है। विकास तो कर नहीं पाओगे, और जब विकास का मुद्दा फेल हो जाएगा तो फिर जात जात लेकर के गाओगे।
जात पात खत्म करना है तो brahaman rajput अपनी बेटियों की शादी जो है दलितों के लड़के से करवाएंगे क्या?
किसी के यहाँ शादी करने से जातवाद खत्म होता तो अंबेडकर की पत्नी ब्राह्मण थी, वो क्यों नहीं ब्राह्मण हो गए? बहुत से ऐसे लोग हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं। अखिलेश यादव की पत्नी ठाकुर समाज से हैं, वो क्यों नहीं ठाकुर समाज से हो गए? रामविलास पासवान की पत्नी ब्राह्मण थी, वो क्यों नहीं ब्राह्मण समाज से हो गए? जिसमें कोई भी लड़की जा करके भाग करके किसी नहीं नहीं सुनिए, नहीं नहीं सुनिए मेरी बात,
कर तो लेते हैं, लेकिन आप लोग कितने सहमत हैं? दलितों को आप समान नजर से देखते हैं क्या?
बिल्कुल देखते हैं।
तो फिर मंचों पर क्यों कहते हैं कि ब्राह्मण सर्वश्रेष्ठ है?
किस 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 मंच पर ब्राह्मण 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 अपने कर्म से सर्व सर्वश्रेष्ठ है।
आप आपका एक भाषण तेजी से
ब्राह्मण ब्राह्मण ने देश को दिया है। Manoj jha कोई ब्राह्मण शिरोमणि है, Manoj jha कोई कर्मकांडी है, Manoj jha कोई शास्त्री है, Manoj jha कोई आचार्य है, Manoj jha वामपंथी हैं, पेरियार के भक्त हैं और अंबेडकर और पेरियार के चेले हैं Manoj jha. Manoj jha कोई ब्राह्मणों के नेता नहीं, हम उनको ब्राह्मणों के नेता नहीं मानते कोई सदस्य।
राज्यसभा के माननीय सदस्य हैं।
वैसे तो मुगलों ने भी अत्याचार किया है, मुगलों ने महिला तक फेंकवाया है हम लोगों से, तो उनका तो विरोध नहीं कर रहे हैं।
पहले तो आप लोग ये आर्थिक गणना नहीं करते थे, पहले तो आप लोग जात देखकर दबाया करते थे कि ये लोग दलित है, इनको आप लोग बैठने नहीं देते हैं, पानी नहीं कोई पी लेता है तो उसको मार दिया जाता है, कोई घोड़ी चढ़ जाता है तो उसको मार दिया जाता है।
जातगत जनगणना नहीं होनी चाहिए पूरे देश में, पूरे देश में आर्थिक जनगणना होनी चाहिए।
अरे उनका तो कहना है क्यों नहीं होना चाहिए, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी।
क्या पता चलना चाहिए इस देश में।
आप लोग तो उनके साथ अन्याय कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि भैया जितने भी जगह, जितने भी अच्छे अच्छे पोस्ट है, जज है, आईएएस है, मुख्यमंत्री है, मंत्री है, सब जगह जो है सवर्णों का कब्जा है, पंद्रह परसेंट वालों का कब्जा है, दस परसेंट वालों का कब्जा है, हम लोगों पे शोषण किया जाता है, हम लोग शोषित वर्ग हैं। Bihar के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी और माननीय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के जिद पर जब Bihar में जातीय गणना सर्वे करवाया गया तो उसमें निकल कर आता है कि सवर्ण में जितनी भी जातियाँ हैं, बात कर ले brahaman rajput, कायस्थ या फिर भूमिहारों की संख्या बहुत ही कम दर्शाई गई है। उसके बाद तमाम तरह के लोग, तमाम तरह के संगठन के लोग आरोप लगाते हैं कि भैया यह जो सर्वे में आंकड़ा दिखाया गया ये पूरी तरह से फर्जी है, किसी के भी, किसी भी सवर्ण परिवार के किसी भी लोगों के पास गणना करने वाले लोग गए ही नहीं है। पहला मामला तो ये होगा। दूसरा मामला ये हुआ कि संसद में जब महिला आरक्षण बिल पर चर्चा चल रहा था तब माननीय सांसद Manoj jha जो कि ब्राह्मण समाज से आते हैं, उनका एक विवादास्पद बयान सामने आता है कि अपने अंदर के ठाकुरों को मारना चाहिए और वाल्मीकि जी का एक कविता वो सुनाते हैं। उसके बाद आनंद मोहन जो राजपूतों के बड़े नेता कहलाते हैं, उनका भी स्टेटमेंट आता है कि भैया जब मारना ही है तो अपने अंदर के ब्राह्मणवाद को मारिए ना। तमाम तरह की ये लड़ाइयाँ सामने आती हैं। इसी बीच हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं sawarn army के प्रमुख sarvesh Pandey जी। बहुत स्वागत है सर आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
अच्छा, किस प्रकार देखते हैं Bihar में जातीय गणना करवाई गई है? Bihar के तमाम नेताओं द्वारा मांग किया जा रहा है कि यह जो है पूरे देश में करवाया जाना चाहिए।
देखिए, मैं एक बात आपको और बताऊं कि जब हमारा देश गुलाम था तो देश की आज़ादी की लड़ाई में सभी जातियों ने बढ़ चढ़ करके भाग लिया और सभी लोगों ने एक सोच के साथ देश की आज़ादी में भाग लिया कि हमारा देश आज़ाद होगा, हम अंग्रेजों की गुलामी से मुक्ति पाएंगे। जब हम अंग्रेजों के गुलाम थे तो चाहे ब्राह्मण हो, चाहे दलित हो, चाहे यादव हो, चाहे कुम्हार हो, कोई भी हो, सबके ऊपर अंग्रेजों के द्वारा अत्याचार किया जाता था, सबके ऊपर अत्याचार किया जाता था। देश आजाद हुआ। आजादी के बाद थोड़ी बहुत जो छुआछूत की समस्या थी, जातवाद की समस्या थी, तो हमारे देश के नेताओं ने कल्पना किया कि हम आने वाले समय में जात विहीन समाज की स्थापना करेंगे, समता मूलक समाज की स्थापना करेंगे, जिसमें सभी को समानता का अधिकार दिया जाएगा, जात पात ऊंच नीच ये सब खत्म हो जाएगा। ये बहुत अच्छी बात है। अपने जात पर गर्व करना अच्छी बात है हाँ। मेरे हिसाब से, लेकिन अपने अंदर जातीय अहंकार या किसी के साथ जातीय भेदभाव करना ये गलत बात है। किसी भी जाति के साथ जातीय भेदभाव नहीं करना चाहिए। आजादी के पचहत्तर साल बाद हम चांद पर जा रहे हैं, अमेरिका कितना आगे है, ब्रिटेन कितना आगे है, रसिया कितना आगे है, चाइना कहाँ है। हम लोगों को विकास पर ध्यान देना चाहिए। ये जो जातिगत जनगणना हुई और जो मांग की जा रही कि पूरे देश में जातिगत जनगणना है होनी चाहिए, ये गलत है। जातिगत जनगणना नहीं होनी चाहिए पूरे देश में, पूरे देश में आर्थिक जनगणना होनी चाहिए।
अरे उनका तो कहना है क्यों नहीं होना चाहिए, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी।
आप एक बात बताइए, आप एक तरफ कहते हैं कि जात विहीन समाज की स्थापना करेंगे, हाँ। दूसरी तरफ आपके सरकारी कर्मचारी जाकर के लोगों की जात पूछेंगे, हाँ। तो क्या वहां जातवाद की भावना नहीं पैदा होगी? हाँ। क्या उसके अंदर जातीयता नहीं पैदा होगी? हाँ। तो आज आजादी के पचहत्तर साल बाद हम जाति जात में फंसे हुए हैं। हाँ। आजादी के पचहत्तर साल बाद आर्थिक जनगणना होनी चाहिए हाँ। कि इस देश में कितने गरीब हैं और इस देश में कितने अमीर हैं, इसका पता चलना चाहिए इस देश में।
अरे आप लोग आप लोग तो उनके साथ अन्याय कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि भैया जितने भी जगह, जितने भी अच्छे अच्छे पोस्ट है, जज है, आईएएस है, मुख्यमंत्री है, मंत्री है, सब जगह जो है सवर्णों का कब्जा है, पंद्रह परसेंट वालों का कब्जा है, दस परसेंट वालों का कब्जा है। हम लोगों पे शोषण किया जाता है, हम लोग शोषित वर्ग हैं।
किसी भी जगह पर किसी भी सवर्ण का कब्जा नहीं, योग्यता का कब्जा है।
अच्छा,
और योग्यता किसी जाति को देख करके नहीं, योग्यता किसी भी जात में आ सकती है, किसी भी जात का लड़का योग्य हो सकता है।
हाँ, अच्छा।
तो कहीं भी किसी भी स्थान पर जाति का कब्जा नहीं, योग्यता का कब्जा है। और मैं योग्यता का समर्थन करता हूं, मैं प्रतिभा का समर्थन करता हूं। और देश में जो जातिगत आरक्षण है, इस जातिगत आरक्षण की वजह से सबसे ज्यादा इस देश के दलितों का नुकसान है। आज एक गाँव में आरक्षित कोटे से कोई प्रधान बन गया तो पांच बार वही व्यक्ति आरक्षित कोटे से प्रधान बन रहा है, दूसरे दलित को मौका ही नहीं मिल रहा है, क्योंकि दूसरे दलित के पास पैसा ही नहीं है, दूसरे दलित के पास पैसा ही नहीं, वो चुनाव नहीं लड़ पाएगा, उसका लड़का इलाहाबाद नहीं जा पाएगा पढ़ने। एक बार जो दलित आदमी मास्टर बन गया, उसी के घर में चार पांच पीढ़ी लोग नौकरी कर रहे हैं। टीना डाबी के घर में कोई आईएएस है, कोई आईपीएस है, वही तो चार पांच बार, बार से नौकरी कर रहे हैं। तो इससे जो है सभी लोगों का नुकसान है। देश में आज आज़ादी के 75 साल बाद आर्थिक जनगणना करवाने की आवश्यकता है, यह जानने की आवश्यकता है कि कौन सी जात किस जात में कितनी गरीबी है और उसको आगे बढ़ाने की आवश्यकता है।
कह रहे हैं पहले तो आप लोग ये आर्थिक गणना नहीं करते थे, पहले तो आप लोग जात देखकर दबाया करते थे कि ये लोग दलित है, इनको आप लोग बैठने नहीं देते हैं, पानी नहीं कोई पी लेता है तो उसको मार दिया जाता है, कोई घोड़ी चढ़ जाता है तो उसको मार दिया जाता है।
देश में समस्याएं तो बहुत थी, सती प्रथा था, सती प्रथा खत्म हुआ कि नहीं खत्म हुआ? तो हम अगर आधुनिक भारत की तरफ बढ़ रहे हैं, हम आगे अगर बढ़ रहे हैं, तो क्या हम पीछे वाली चीजों को लेकर के चलेंगे? वैसे तो अंग्रेजों ने भी हमारे ऊपर अत्याचार किया है, वो तो हमको बराबर नहीं बढ़ने देते थे, तो फिर अंग्रेजों का काहे नहीं विरोध कर रहे हैं? वैसे तो मुगलों ने भी अत्याचार किया है, मुगलों ने महिला तक फेंकवाया है हम लोगों से, तो उनका तो विरोध नहीं कर रहे हैं। जब देश हमारा आजाद हो, हो गया तो आजाद भारत में एक नए सिरे से हमको आगे बढ़ना चाहिए, हमें विकास की बात करनी चाहिए, हम जात की बात क्यों कर रहे हैं?
वो कह रहे हैं जात पात खत्म करना है तो brahaman rajput अपनी बेटियों की शादी जो है दलितों के लड़के से करवाएंगे क्या?
भारत में कानून है कि कोई भी लड़की 18 साल प्लस हो जाएगी तो शादी स्वेच्छा से करेगी, पिताजी का कोई अधिकार नहीं है। बहुत सारे मामले आप देखते होंगे जिसमें कोई भी लड़की जा करके भाग करके किसी नहीं नहीं सुनिए नहीं नहीं सुनिए मेरी बात को, आप बहुत से मामलों में देखते होंगे बहुत सारी लड़कियां जाकर के शादी कर लेती हैं, तो कौन कहाँ शादी कर रहा है, कौन विवाह कर रहा है, वो उनका अपना निजी मामला है, हम उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकते हैं।
कर तो लेते हैं, लेकिन आप लोग कितने सहमत हैं?
अगर किसी के यहाँ नहीं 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 अगर किसी के यहाँ शादी करने से जातवाद खत्म होता तो अंबेडकर की पत्नी ब्राह्मण थी, वो क्यों नहीं ब्राह्मण हो गए?
आप लोगों का अगर पर्सनल ओपिनियन जाना जाए,
बहुत से ऐसे लोग हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं, अखिलेश यादव की पत्नी ठाकुर समाज से हैं, वो क्यों नहीं ठाकुर समाज से हो गए? रामविलास पासवान की पत्नी ब्राह्मण थी, वो क्यों नहीं ब्राह्मण समाज से हो गए? ये सिर्फ और सिर्फ भटकाने का मुद्दा है। मैं आपको एक बात फिर बता दूं, 22.5% आरक्षण में ये चंद अमीर दलितों ने कब्जा कर रखा है। ये रामविलास पासवान जैसे लोग, मायावती जैसे लोग, इनका एजेंडा क्या है? इन्होंने किराए पर कुछ दलित चिंतक रखे हैं और उन दलित चिंतकों के द्वारा दलितों को सवर्णों के खिलाफ भड़काने का काम कर रहे हैं। क्योंकि जब गरीब दलित सवर्णों के खिलाफ आग उगलेगा, सवर्णों को गालियां देगा, सवर्णों के खिलाफ बयान देगा, तो फिर वो अपने हक और अधिकार की बात नहीं करेगा। गरीब दलित गरीब दलित ये नहीं कहेगा कि आप एक बार आरक्षण से कोटा से प्रधान बन गए हो तो अब दोबारा हम लड़ेंगे प्रधानी, ये नहीं कह पाएगा। इस उद्देश्य से भटकाने के लिए ऐसा ही प्रयास कर रहे हैं और कोई मतलब नहीं है।
तमाम राजनीतिक दलों के जो प्रमुख पोस्ट हैं, प्रमुख पद है, उस पे जो है ब्राह्मणों का कब्जा है, राजपूतों का कब्जा है। हर एक पार्टी में देखिएगा उपाध्यक्ष और जो भी पद है उस पे जो है सवर्णों का कब्जा है। तो ये लोग कह रहे हैं कि इनकी तो कोई संख्या नहीं है, इनको क्यों तवज्जो दिया जा रहा है पार्टियों द्वारा?
मैं फिर कह रहा हूं, ये कहने वाली बात है।
हाँ, कह रहे हैं कि संख्या संख्या एकदम नगण्य है।
पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी क्या थे, उससे पूर्व मुख्यमंत्री मायावती जी क्या थी, ठीक है।
हाँ,
तो ये सब फर्जी बातें हैं, मनगढ़ंत कहानियां, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। योग्यता का कब्जा है। आईएएस कोई भी व्यक्ति मुख्यमंत्री बनता तो सचिव तो रखता ही रखता है, ठीक है। तो अब आईएएस जो जाएगा तो वो पढ़ करके बनता है। अब आप कह रहे हो वहां पर भी कब्जा है, तो किसी भी व्यक्ति को, किसी अयोग्य व्यक्ति को सचिव बना दोगे सलाह ही नहीं दे पाएगा आपको। किसी अयोग्य व्यक्ति को डॉक्टर बना दोगे इलाज ही नहीं कर पाएगा आपको।
मतलब दलित अयोग्य होते हैं क्या?
किसी नहीं नहीं दलित की बात नहीं, अयोग्यता जो कंपटीशन बराबर बीट नहीं करेगा। दलित की बात कहाँ आ गई? हम फिर कह रहे हैं कोई भी जाति योग्य और अयोग्य नहीं होती है, कोई व्यक्ति योग्य और अयोग्य होता है। कोई जाति अमीर और गरीब नहीं होती है, व्यक्ति अमीर और गरीब होता है। तो बात यहाँ पर जाति की नहीं, बात योग्यता और अयोग्यता की है। अब बताओ, जो दलित लड़का पढ़ करके कंपटीशन बीट करके आईएएस आईएएस बन रहा है, क्या उसको सचिव नहीं बनाया जा रहा है? वो भी तो सचिव बनना है, वो भी तो सलाहकार बनना है, तमाम विभागों में उसकी भी तो नियुक्तियां हो रही है। तो बात फिर जात की कहां से आ गई?
दलितों को आप समान नजर से देखते हैं क्या?
बिल्कुल देखते हैं कि किस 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 मंच पर ब्राह्मण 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 अपने कर्म से सर्व सर्वश्रेष्ठ है।
तो फिर मंचों पर क्यों कहते हैं कि ब्राह्मण सर्वश्रेष्ठ है? आप आपका एक भाषण तेजी से
ब्राह्मण ब्राह्मण ने देश को दिया है, ब्राह्मण ने कभी देश से लिया नहीं है। आचार्य चाणक्य, आचार्य चाणक्य अपने नात रिश्तेदार को चंद्रगुप्त सम्राट नहीं बनाए थे भारत का, उन्होंने अखंड भारत का निर्माण किया। ब्राह्मणों ने त्याग और बलिदान दिया है। दधीची से हड्डी मांगी जाती है। आपसे अगर कह दिया जाए कि आप अपनी एक उंगली काट कर दे, दे दीजिए, नहीं दे पाएंगे आप। आचार्य दधीची ने अपनी पूरी हड्डी दे दी धर्म के लिए और देश के लिए। तो ब्राह्मण अपने त्याग और बलिदान से पूजा जाता है, ब्राह्मण किसी के कृपा से नहीं पूजा जाता है। ब्राह्मण क्या ए के फोर्टी सेवन लेकर के कहता कि आप हमारा प्रणाम करो? हैं? ब्राह्मण के कर्म को देख करके लोग ब्राह्मण को प्रणाम करते हैं।
अंदर के ठाकुरों को मारने की बात आपके समाज के नेता Manoj Jha कह रहे हैं।
Manoj Jha कोई ब्राह्मण शिरोमणि है, Manoj Jha कोई कर्मकांडी है, Manoj Jha कोई शास्त्री है, Manoj Jha कोई आचार्य है, Manoj Jha वामपंथी हैं, पेरियार के भक्त हैं और अंबेडकर और पेरियार के चेले हैं Manoj Jha. Manoj Jha कोई ब्राह्मणों के नेता नहीं, हम उनको ब्राह्मणों के नेता नहीं मानते।
राज्यसभा के माननीय सदस्य हैं,
कोई सदस्य होंगे तो वो सदस्य तो लालू की कृपा पर है ना, वो ब्राह्मणों की कृपा पर तो सदस्य नहीं है। वो तो वो तो वो तो दस प्रतिशत आरक्षण का भी विरोध किए थे, वो तो दस प्रतिशत आरक्षण का भी विरोध किए थे।
अंबेडकर से आपको क्यों नफरत क्यों है?
हमें अंबेडकर से विरोध नहीं है, हमें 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 अंबेडकर से विरोध नहीं है।
आप कह रहे हैं वो अंबेडकर के चेला है।
ये तथाकथित जो नए अंबेडकर के भक्त हैं ना, जो ब्राह्मण बनाम दलित कर रहे हैं, उनसे हमारा विरोध है।
पप्पू यादव Bihar के एक बड़े नेता है, कह रहे हैं कि प्राइवेट सेक्टर में भी नीतीश कुमार जी को आरक्षण लागू करना चाहिए।
आज आप देख रहे हैं कि सबसे ज्यादा गरीबी Bihar में है। Bihar अगर इतना विकसित राज्य होता तो Bihar के लोग महाराष्ट्र में, Bihar के लोग दिल्ली में, Bihar के लोग गुजरात में जाकर के नौकरी ना करते। पप्पू यादव ने कितना विकास किया है, लालू यादव ने कितना विकास किया है, तेजस्वी यादव, नीतीश कुमार ने कितना विकास किया है। विकास तो कर नहीं पाओगे, और जब विकास का मुद्दा फेल हो जाएगा तो फिर जात जात लेकर के गाओगे।
कह रहे हैं Bihar को क्या से क्या बना दिया, जंगल राज से उबार के क्या।
क्या बना दिए भाई, क्या बना दिए? यही लालू की सरकार थी जब इन्होंने नारा दिया था भूरा बाल साफ करो, हैं, brahaman rajput बनिया भूमिहार को मतलब मार दो। यही लालू यादव ने नक्सलियों का यही यही लालू यादव ने नक्सलियों का पालन पोषण किया था।
तेजस्वी जी ए टू जेड को लेकर चलने वाले।
ये क्या बना देंगे Bihar का? अगर ये Bihar को आगे लेकर जाना चाहते हैं ना, तो शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ावे Bihar को। ये जाति जात की राजनीति क्यों खेल रहे हैं वहां पर?
चलिए ठीक है, इन तमाम मुद्दों पे आप क्या कुछ सोचते हैं कमेंट में अपनी प्रतिक्रियाएं जरूर रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।